हेलो फ्रेंड्स, मैं जितेंद्र कुमार सिंह आप लोगों का आपके अपने चैनल पे स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, हम TGT PGT के लिए टॉप 50 क्वेश्चंस की एक सीरीज चला रहे हैं, जिसमें आपके लगभग 20 प्लस वीडियोज, 30 प्लस हो गए होंगे लगभग वीडियोज जो है आपके कंप्लीट किए जा चुके हैं 50 क्वेश्चंस के, जिनमें William Wordsworth और जॉन मिल्टन, विलियम शेक्सपियर और जॉन गाल्सवर्दी के बहुत सारे वीडियो और ग्रामर से संबंधित वीडियो जो है आपके अपलोड किए जा चुके हैं। वैसे आपकी लाइव क्लास हम जो है देते हैं, लेकिन इस समय जो है कुछ बारिश वारिश की वजह से नेट प्रॉब्लम हो रही है, तो इसलिए आपको लाइव क्लास नहीं दी जा पा रही है, लेकिन हम जल्द ही कोशिश करेंगे कि आपको लाइव क्लास दी जाए। तो चलिए, ये आपकी रिकॉर्डेड क्लास है, तो जब तक जो है मौसम नहीं सही हो जाता है तब तक रिकॉर्डेड क्लास ही हम आपको प्रोवाइड करवाएँगे, क्योंकि कुछ लाइव क्लास मेरी जो है उनमें बफरिंग इशू आ गया है, प्रॉब्लम हो गई है, तो इस वजह से वो जो है हटा करके दोबारा उनको अपलोड किया जाएगा। तो ये जो है इस हिसाब से हमने जो है ये अच्छा देखा है कि इसको जो है आपको रिकॉर्डेड क्लास तब तक जो है उपलब्ध करवाई जाए जब तक नेटवर्क इशू जो है ये ख़त्म नहीं हो जाता है। तो आज चलिए William Wordsworth का थर्ड वीडियो आज हम लेकर चलते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 101 से 100 तक पूरे हमने कंप्लीट कर दिए हैं टू वीडियोज़ में। यह आज आपका वर्ड्सवर्थ का थर्ड वीडियो चल रहा है। <coughs> सॉरी, कहता है who criticise Wordsworth for not practising his own theory in his own poems, यानी किसने जो है वर्ड्सवर्थ वर्ड्सवर्थ जो थे उनको जो है अपनी ही थ्योरी अपनी ही जो है पोएम्स में लागू करने के लिए क्रिटिसाइज किया है। तो यानी जो है वर्ड्स उसने कहा है कि वर्ड्सवर्थ ने अपनी ही थ्योरी को अपनी पोएम में लागू नहीं किया है, तो इसके लिए क्रिटिसाइज जो है वर्ड्सवर्थ को टी एस इलियट ने किया है। आगे बढ़ते हैं। Who is absolutely without humour according to Long, यानी डब्ल्यू जे लॉन्ग के अनुसार जो है एब्सोल्युटली विदाउट ह्यूमर कौन है, यानी पूरी तरह से ह्यूमर के बिना जो है पोएम्स किसकी लिखी हुई हैं डब्ल्यू जे लॉन्ग के अनुसार, तो William Wordsworth, यानी William Wordsworth में ने ह्यूमर का बिल्कुल भी अपनी पोएम्स में प्रयोग नहीं किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है करा which poem was written after the death of Lord Nelson, यानी लॉर्ड नेल्सन के डेथ के बाद कौन सी पोएम लिखी गई थी, तो आंसर है कैरेक्टर ऑफ हैप्पी वॉरियर्स। आगे कहते हैं Wordsworth uttered nothing base who said, किसने ये बात कही है कि वर्ड्सवर्थ अटर्ड नथिंग बेस, तो ये बात अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन ने कही है। आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर 105 कह रहा है which type of format, which type of format William Wordsworth use in his sonnet on the sonnet का नाम है the world is too much with us. इसमें जो है कौन से फॉर्मेट का William Wordsworth ने यूज किया है? तो इसमें इट-, इस सानेट को इटालियन सानेट या पेट्रार्चियन सानेट के फॉर्मेट पर उन्होंने लिखा है। Next question, whom Wordsworth he calls in the poem resolution and independence, यानी रिजोल्यूशन एंड इंडिपेंडेंस में जो है वर्ड्सवर्थ किसको जो है रिकॉल करते हैं, किसको याद करते हैं? तो आंसर है Chatterton and Punch. Friends, resolution and independence का एक दूसरा टाइटल है, अगर आपको याद हो तो जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताएँ। तो आगे बढ़ते हैं, what is the rhyming scheme of the sonnet the world is too much with us. World is too much with us की राइमिंग स्कीम क्या है? राइमिंग स्कीम आपको बताना है। तो राइमिंग स्कीम है A B B A A B B A C D C D C D. ये राइमिंग स्कीम जो है, अ, पेट्रार्चियन सानेट की है। यानी पेट्रार्चियन सानेट की जो, जो है राइमिंग स्कीम होती है वो A B B A A B B A C D C C D C होती है। यानी, अ, दो आपके जो है, ए, कपलेट उसका क्या नाम जो है क्वाड्रेन होते हैं फोर फोर लाइंस के, और एक सेस्टेट सिक्स लाइन का लास्ट में होता है। और वर्ड्सवर्थ का जो सानेट का पैटर्न है वो थ्री क्वाड्रेन, क्वाड्रेंस होते हैं फोर फोर लाइंस के, और लास्ट में एक कपलेट होता है। ये फॉर्मेट होता है विलियम शेक्सपियर के सॉनेट्स का। आगे बढ़ते हैं, कहते हैं for a handful of silver he left us, this line of Browning has referred to. यानी ये लाइन कोटेशन है ब्राउनिंग का कि for a handful of silver he left us. ये लाइन जो है ब्राउनिंग ने किसको जो है किसके बारे में ये बात लिखी है? तो ये है वर्ड्सवर्थ के बारे में लिखी है रॉबर्ट ब्राउनिंग ने अपनी poem the in the last the last leader में ये बात जो है ब्राउनिंग ने कहा है। आगे बढ़ते हैं, द लाइंस, लाइंस है bliss was in it that dawn to be alive but to be young was very heaven. ये लाइन जो है किस पोएम में, वर्ड्सवर्थ की किस पोएम में ये लाइन आई है? Bliss was it in that dawn to be alive but to be young was very heaven. ये लाइन जो है किसने लिखी है? तो ये जो है William Wordsworth ने ये लाइन लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Wordsworth compose some of his finest poem during the year. यानी वर्ड्सवर्थ ने अपनी कुछ अच्छी अच्छी पोएम्स जो है वो किस दौरान लिखी थी? तो 1798 से 99 तक लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has said, किसने कहा है कि one impulse from a vernal wood may teach us more of man, of moral evil and, and of good than all the sages can. यह जो है लाइनें कहाँ से ली गई हैं और किसने कहा है?
तो ये वर्ड्सवर्थ की लाइन है। वर्ड्सवर्थ ने अपनी पोएम द टेबल्स टर्न में ये लाइन कही है। आगे बढ़ते हैं 112 कहता during his visit to France, France की अपनी यात्रा के दौरान Wordsworth fell in love with a girl named, यानी वर्ड्सवर्थ जो है एक लड़की के प्रेम में पड़ गए थे। उस लड़की का नाम क्या था? तो उस लड़की का नाम एनेट वालेन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the interpreted interpreter of nature in many moods, यानी किसको जो है ने, नेचर के मैनी मूड्स का इंटरप्रेटर कहा गया है? तो हमारे वर्ड्सवर्थ साहब थे। आगे बढ़ते हैं, कहता है वर्ड्सवर्थ बिलोंग टू, वर्ड्सवर्थ किस एज को बिलोंग करते थे? तो रोमांटिक एज को वर्ड्सवर्थ बिलोंग करते थे। आगे बढ़ते हैं, Wordsworth poem mostly deal with the humble and rustic life, यानी वर्ड्सवर्थ की जो पोएम्स हैं वो लगभग अधिकतर पोएम जो है वो उनमें हम हम्बल और रस्टिक लाइफ के बारे में यानी ग्रामीण जीवन के बारे में बताया गया है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 116 का the prelude is written in, prelude कैसे जो है फॉर्म में लिखा गया है? तो ये ब्लैंक वर्स में लिखा गया है। प्रेल्यूड जो है वो ब्लैंक वर्स में लिखा गया है। Next question, what was the name of the Wordsworth daughter from Annette Vallon? Annette Vallon से जो है वर्ड्सवर्थ की एक डॉटर हुई थी जिसका नाम क्या था? तो उसका नाम कैरोलाइन था, जो कि 1792 में हुई थी। आगे बढ़ते हैं, the prelude is dedicated to Coleridge. Prelude जो है, द प्रेल्यूड जो है वो कॉलरिज को डेडिकेटेड है। Which poem Coleridge wrote in the response of the prelude? The prelude के रेस्पॉन्स में यानी जो वर्ड्सवर्थ थे उन्होंने कॉलरिज के लिए द प्रेल्यूड लिखा। तो जो है जो कॉलरिज थे उन्होंने इसके जो है रेस्पॉन्स में यानी इसके उत्तर में जो है William Wordsworth के लिए कौन सी पोएम लिखी है? तो पोएम का नाम है to William Wordsworth. Next question है, when resolution and independence was publish. Resolution and independence जो पोएम थी वो कब पब्लिश हुई थी? तो 1807। रिजोल्यूशन एंड इंडिपेंडेंस का सेकेंड टाइटल जो है वो है लीच गेदरर। आगे बढ़ते हैं, कहता है क्वेश्चन नंबर 120 कह रहा है कोटेशन है she is in her grave and oh the difference to me. ये जो है कोटेशन कहाँ का है? यानी she is in her grave and oh the difference to tell me, यह जो है लाइन कहाँ की है? तो वर्ड्सवर्थ की लाइन है और पोएम का नाम है she dwelt apart apart the untrodden world, यहाँ की जो है ये लाइन है। आगे बढ़ते कहते हैं the phrase, phrase है the willing suspension of disbelief. यह जो है विलिंग सस्पेंशन ऑफ डिसबिलीफ, यह जो है टर्म कहाँ पे आया है? तो यह जो है बायोग्राफिया लिटरेरिया जो कि जो है कॉलरिज के द्वारा लिखी गई है उसमें आया था। तो 1817 में बायोग्राफिया लिटरेरिया आई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कोटेशन है, sea is the lore which nature brings our meddling intellect. ये जो है पोएम कहाँ से आई, ये पोएम जो है किसकी है? तो ये वर्ड्सवर्थ की पोएम है और ये लाइन जो है the tables turn से ली गई है। लाइन है sea is the lore which nature brings our mending intellect. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 123 कहता है quotation, the child is the father of man and I could wish my days to be bound each to each by natural pity. These lines appear. ये है लाइनें जो है कहाँ से ली गई हैं? तो वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है the child is the father of man. ये लाइन कहाँ से ली गई है? तो ये माई हार्ट लीप्स अप से ली गई है। आगे अगला quotation, it is spend the burning day of June. ये लाइन जो है is the beginning line of which poem. ये जो है किस पोएम की बिगिनिंग लाइन है, यानी it is spent this burning day of June. ये जो है किस पोएम की जो है शुरुआती लाइन है? तो यह है द वैगनर की जो है शुरुआती लाइन है। Next question, which is the penal penultimate poem in the first edition of Lyrical Ballads. यानी जो फर्स्ट एडिशन था लिरिकल बैलेड का उसमें पेनल्टीमेट पोएम कौन सी है? तो जो है the convict है। आगे बढ़ते हैं, कहता है who calls Wordsworth one of the chief glories of English poetry. यानी वर्ड्सवर्थ को one of the chief glories of poetry किसने कहा है? तो जो है कॉलरिज थे। आगे बढ़ते हैं, कहता है what is the member of, what is the number of elegiastical sonnets written by Wordsworth. यानी इलेस, इलेक्सिस्टिकल सोनेट जो वर्ड्सवर्थ के द्वारा लिखा गया है उसका नंबर क्या है? तो यह जो है नंबर है 132। Who called, किसने कहा है द वैगनर, वैगनर पोएम को purely fanciful poem, purely fanciful poem जो है द वैगनर को किसने कहा है? तो यह बात वर्ड्सवर्थ ने खुद ही कही है। Next question, who refers William Wordsworth as an enduring man. यानी William Wordsworth को एन इंड्यूरिंग मैन किसने कहा है? तो जो है एस टी कॉलरिज थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहते how many cantos are there in the poem the Wagner. Wagner poem जो है उसमें कितने कैंटोज हैं? तो 4 कैंटोज हैं। Next question, how many stanzas are there in ode to duty. Ode to duty जो पोएम है उसमें कितने स्टेंजाज हैं? तो उसमें 7 स्टेंजाज हैं 8 लाइंस के, यानी जो है एट लाइंस ईच के जो है सेवन स्टेंजाज हैं। तो इस हिसाब से अगर जो है टोटल लाइन पूछी जाए तो सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स हो जाएँगी लाइंस होटी ड्यूटी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोटेशन है, it is past that melancholy dream nor will I quit thy shore a second time for still I seem to love thee more and more. यह लाइन कहाँ से आई है? तो ये लाइन है I travelled among unknown men, इस पोएम से जो है ये लाइन आई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोटेशन है, करे our birth, our birth but a sleep and forgetting the soul that rises us life's start hath had elsewhere its setting. यह जो है लाइन कहाँ से आई है? तो ये वर्ड्सवर्थ की पोएम है ode on the intimation of immortality, उसमें से ये लाइन आई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Wordsworth describe the daffodils a host, यानी वर्ड्सवर्थ ने जो है डैफोडिल्स को ए हॉस्ट कहा है। हॉस्ट here means, host का यहाँ पर क्या है मतलब, तो हॉस्ट का मतलब है a whole army of flowers. आगे बढ़ते हैं, कोटेशन है little we see in nature that is ours is a line from. ये लाइन कहाँ से आई है? यानी little we see in nature that is ours, ये लाइन कहाँ से आई है? तो the world is too much की with the world is too much with us, इसमें की ये लाइन है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 136 का था who refers Wordsworth as an ever enduring man. ये जो है क्वेश्चन रिपीट हो गया है, अभी हमने पहले इसको बताया है, तो ये एस टी कॉलरिज ने कहा है। Next question, in which work of Wordsworth, Wordsworth के जो है किस काम जो है वर्क में the line, ये लाइन है still sad music of humanity, ये लाइन किस जो है पोएम में आई है, यानी still sad music of humanity, तो ये टिंटर्न एबी की लाइन है। Next question, which, which two words rhyme in the last two lines of the first stanza of daffodils. जो डैफोडिल्स पोएम है उसके जो है अंतिम की जो द, दो लाइनें हैं उनमें कौन से वर्ड राइमी, राइमी करते हैं? तो वर्ड है trees and breeze. Next question, Two Daffodils is a poem. Two Daffodils किसकी पोएम है? डैफोडिल्स पोएम वर्ड्सवर्थ ने लिखी है और टू डैफोडिल्स किसने लिखी है? तो टू डैफोडिल्स रॉबर्ट हेरिक ने लिखा है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 140 कहता है we poets in our youth begin in gladness but there of come in the end despondency of madness. ये कोटेशन जो है किस पोएम का है? तो कोटेशन आपका रिजोल्यूशन एंड इंडिपेंडेंस का है, रिजोल्यूशन एंड इंडिपेंडेंस। आगे बढ़ते हैं, what does Santiago call in the sea the old man and the sea, यानी सैंटियागो को जो है the old man and sea में क्या कहा गया है? तो ला मेयर कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोटेशन है, कह रहा है come blessed barrier between day and day, dear mother of fresh thought and joyous heath. ये किस पोएम की लाइन है? तो ये टू स्लीप की लाइंस हैं। आगे बढ़ते हैं 143 कहता है which poem of Wordsworth, Wordsworth की कौन सी पोएम जो है इन 1892, 1892 में Oscar Wilde cited and an example of deleteri-, deleterious influence of nature on Wordsworth poetry, यानी वर्ड्सवर्थ की पोएट्री पर जो है डिलेटेरियस इन्फ्लुएंस पड़ा है इस पोएम से। ये जो है पोएम कौन सी है वाश ऑस्कर वाइल्ड के अनुसार? तो पोएम है पीटर वेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहता है how many causes Wordsworth has mentioned that lead to poetic composition, यानी क-, अ, कितने कारण हैं जिसकी वजह से वर्ड्सवर्थ जो है उनको, अ, लीडर कहा जाता है पोएटिक कंपोजिशन में। तो ये 6 कॉजेज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 145, कहता है Wordsworth subscribed to whose belief that humanity was essentially good but was corrupted by the influence of society. तो यह जो है वर्ड्सवर्थ ने किसके जो है बिलीफ को ये माना है कि ये ह्यूमैनिटी जो है वाज इसेंशली गुड, ये वास्तव में अच्छी है, बट लेकिन वाज करप्टेड, लेकिन यह जो है दूषित कर दी गई है by the influence of society, समाज के जो है प्रभाव से। तो ये जो है किसका विचार वर्ड्सवर्थ ने लिया है? तो रूसो का विचार है। आगे बढ़ते हैं 146 कहता है कोटेशन है to her fair work did nature link the human soul that through me ran and much it grieved my heart to think what man has made of man. यह लाइन कहाँ से ली गई है? तो लाइन जो है lines written in early spring, इस पोएम से जो है लाइन ली गई है। आगे बढ़ते हैं 147, the Wordsworth made his debut as a writer in 1787 when he published a sonnet in the European magazine. यानी मिल्टन ने, अ, अ, वर्ड्सवर्थ जो थे उन्होंने जो है उन्हें जो है, अ, राइटर के रूप में जो है डीबट माना गया है, यानी डीबट उन्होंने लिया था 1787 में, जब उन्होंने अपनी पहली पु-, पहला सानेट जो है द यूरोपियन मैगजीन में पब्लिश करवाया था। Next question, who is known as the morning star of reformation. Reformation का मॉर्निंग स्टार किसे कहा जाता है? तो है जॉन विक्लिफ। जॉन विक्लिफ को the morning star of reformation कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 150, कह the The suffragette movement was most active in the, यानी सफ्रीगेट मूवमेंट जो है किस समय सबसे ज़्यादा एक्टिव था? तो अर्ली ट्वेंटियथ सेंचुरी में। Next question, modern English emerged from, modern English जो है वो कहाँ से स्टार्ट हुई है? तो ईस्ट मिडलैंड डायलेक्ट से प्रारंभ हुई है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से हमने आपके 50 क्वेश्चंस कंप्लीट कर दिए हैं। अगर आपको अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके हमें बताएँ कि आपके समझ में वीडियो आया है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों तक भी इसको शेयर ज़रूर करें, क्योंकि ज्ञान जो है शेयर करने से ही, बांटने से ही बढ़ता है। तो इसलिए आप इसको शेयर करके दूसरे लोगों तक भी जो है पहुंचाएं। और कुछ प्रॉब्लम की वजह से हम आपकी लाइव क्लास नहीं ले पा रहे हैं, लेकिन जल्दी ही जो है आपकी लाइव क्लास ली जाएंगी। अगर आप जो है हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं या हमारे पेड, पेड बैचेज अटेंड करना चाहते हैं तो आप जो है हमें कमेंट बॉक्स में अपना नंबर कमेंट करके बता दें, या हमारा नंबर आप जो है, नंबर है हमारा नोट कर लीजिए आप लोग, double nine eight four zero double two eight seven one, double nine eight four zero double two eight seven one, यह नंबर हमारा है। आप इस पर जो है कमेंट करके हमें बता सकते हैं और आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं और हमारे पेड बैच से भी जुड़ सकते हैं। आपको कम से कम मूल्य में जो है आपको पेड बैचेज में ज्वाइन होने को मिलेगा, जिसमें आपको TGT PGT से संबंधित जितने भी लिटरेचर के जो है, अ, वीडियोज हैं वो आपको पीडीएफ सहित उपलब्ध करवाए जाएंगे। और हम कोशिश यही कर रहे हैं कि अधिक से अधिक आपको जो है, अ, पीडीएफ अवेलेबल करवाई जाए। और बहुत जल्दी ही हम एक मास्टर वीडियो लेकर आने वाले हैं, जिस पर लगभग 2000 क्वेश्चन आपको एक ही वीडियो में जो है मिलेंगे। मास्टर वीडियो होगा वो, जिसमें आपको 2000 क्वेश्चन एक ही वीडियो में आपको एक बार में ही मिलेंगे। लेकिन वो जो है जो वीडियो रहेगा वो फ़िलहाल अभी पेड स्टूडेंट्स के लिए ही रहेगा। और अगर आप जो है वीडियो लेना चाहते हैं तो हमारे नंबर पर जो है आप संपर्क करके, अ, उसको ले सकते हैं। तो चलिए आज यहीं तक रखेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद।